हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? तो मैं आपके लिए आज एक इंफॉर्मेटिव वीडियो लेके आ रहा हूँ, जो <clears throat> इंडिया से जो बंदे आ रहे हैं, अभी जो नए बंदे हैं जिनका फिंगर हो चुका है और टीआरसी आने वाली है या किसी की आ गई है, तो जो डीएसएस से जो बंदे आ रहे हैं ख़ास तौर से उनके लिए वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि अभी Slovenia में बहुत सारे बंदे चेंज कर रहे हैं कंपनियाँ, क्योंकि जो डीएसएस यहाँ से आपको भेजती है तो वो उधर जाने के बाद में जो भी दूसरा बंदा आपको उधर जो आपका क्लाइंट है वो लेने के लिए आता है। तो अभी फ़िलहाल में उसने क्या कर दिया कि जो बंदे कंपनी छोड़ के गए हैं उसके बाद में वो लोग अभी चार हज़ार दो सौ यूरो पे साइन करवा रहे हैं और तीन साल का आपको लोन दे रहे हैं वो लोग। तो जो बंदा वहाँ से आता है डीएसएस से, वो पहले ये बात क्लियर कर ले कि हमने आपको पैसे दिए हैं, तीन लाख दे हो या चार लाख दे रहे हो, आप कितना भी दे रहे हो डीएसएस को, वो आप वहीं खुल के बात कर लो, क्योंकि यहाँ पे बंदों के साथ हो चुका है ऐसा, जो वहाँ से तीन लाख रुपए दे के आए हैं, फिर आने के बाद में इधर चार हज़ार दो सौ के लोन पे साइन करवा रहे हैं कि आपको तीन साल यहीं पे काम करना होगा। और बंदा क्योंकि वहाँ से इंडिया से आ जाता है तो बाद में उसके पास कोई सोर्स भी नहीं रहता है, तो साइन करता है, क्या करे बेचारा, क्योंकि पैसा तीन लाख रुपए उधर दे दिया, फिर चार लाख रुपए इधर, सात लाख हो गए। तो ये बहुत बड़ा ये लोग गेम कर रहे हैं। तो आप उधर से आने से पहले ही डीएसएस से बात कर लेना कि मैं वहाँ जाने के बाद में एक रुपये का भी साइन नहीं करूँगा, अगर वहाँ साइन करवाते हैं तो मैं वापस आऊँगा, मेरा पैसा दे देना का। वो बात वहाँ क्लियर करके आओ उन लोगों से, क्योंकि आप लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन किसी ने दी नहीं है, मैं आपको दे रहा हूँ। और अगर आपको अच्छी लगे तो इसके बारे में सोचना, क्योंकि ऑलरेडी तीन बंदों ने यहाँ पे साइन कर दिए हैं चार हज़ार दो सौ के ऊपर, और डीएसएस वाले कुछ नहीं करते हैं, जो डायनामिक वाले हैं ना वो कुछ नहीं करते हैं, क्योंकि उनको पैसा कमाने से मीनिंग मतलब है, बाकी कुछ भी उनको यहाँ पे लोगों के साथ में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है उनको कुछ नहीं पड़ा है, क्योंकि ये लोग पैसा कमा रहे हैं। तो इसलिए हम लोग पैसा लगा के वहाँ से आ रहे हैं, तो हमको ये चीज़ देखनी है कि वहाँ पे क्या चल रहा है। तो एक दूसरे के साथ में अगर आप किसी के लिंक में हो तो उनसे बात करते रहो, क्योंकि यहाँ चेंज होता रहता है हर चीज़। तो मैं ये जो इन्फॉर्मेशन आपको दे रहा हूँ ये ध्यान से सुनना।
बंदा वहाँ से आ जाता है साइन करके, ये लोग बहुत सारे नाटक वहाँ पे करते हैं कि वहाँ आपको जाके ये मिलेगा वो मिलेगा, मिलता कुछ नहीं है। तीन लाख रुपए दे के आओ यहाँ पे, फिर आने के बाद में इधर चार लाख पे साइन करो, अकोमोडेशन नहीं मिलता है। वहाँ पे बड़ी बड़ी बात करते हैं इंटरव्यू के टाइम में, आपको ये मिलेगा वो मिलेगा इतना मिलेगा। और फिर क्या है, ये लोग अभी जो नए बंदे आ रहे हैं उनको सात सौ के ऊपर साइन करवा के लेके आ रहे हैं। एक्चुअली जो रेट है वो गवर्नमेंट की यहाँ पे बारह सौ चार है। अभी जो 2023 में ये लोग किया है, जो अदर कंट्रीज़ के लोग हैं driver जो इंटरनेशनल हैं, उनको बारह सौ चार सैलरी है। ध्यान से सुनना, बारह सौ चार, ठीक है, वो बेसिक है आपकी। उसके बाद में आपको आवरली जो ज़्यादा घंटा आप काम करोगे, यहाँ पे आने के बाद में अगर आप कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हो लेबर कोड का, तो वो आपको बारह सौ चार की मिलेगी। अभी वो पढ़ना उसमें क्या क्या रूल और रेगुलेशन दिए हुए हैं। वीकली आपको चालीस घंटा काम करना है, ठीक है। उसके अलावा अगर आप ज़्यादा काम करते हो तो आपका पैसा डबल बनता है, उसमें गवर्नमेंट को टैक्स भी डबल भरना पड़ता है। तो वो चीज़ों से आपको ज़्यादा सैलरी मिलती है। बाकी वहाँ से आपको कितना करवा के लेके आते हैं, क्या करवा के लेके आते हैं, मत आओ। बारह सौ चार तो गवर्नमेंट की जो अदर कंट्रीज़ के driver हैं उनकी सैलरी है, ठीक है। तो आपको ये उधर क्या करते हैं कि हम एक हज़ार आपको बेसिक देंगे और दो सौ रुपये खाने के देंगे या डेढ़ सौ देंगे, इसका ये देंगे उसका वो देंगे, तो सैलरी बारह सौ चार है। आपको उधर से कुछ भी साइन करवा लेते हैं, फिर यहाँ पे आने के बाद में बंदा बोलता है तो उसके साथ में बोलते हैं तूने साइन किया यहाँ पे। इसलिए जो भी आपको क्लियर करना है डीएसएस से करना है। जब आपका एंट्री हो जाता है वो टाइम में क्लाइंट को पूछना है कि बेसिक सैलरी कितनी देगा तुम, ठीक है, और जो वहाँ पे डॉक्यूमेंट रेडी होंगे उसका खर्चा कौन देगा, डीएसएस देगा या आप दोगे। वो बात क्लियर करके यहाँ से जाना है आपको जब इंटरव्यू देते हो डीएसएस में, क्योंकि ये लोग भी चोर हैं और इधर वाले भी चोर हैं। इसलिए बी केयरफुल, आप लोग पैसा दे रहे हो, फ्री में नहीं जा रहे हो, ठीक है। और यूरोप में अभी driver की बहुत ज़रूरत है, इसलिए अगर आपको अच्छा इंग्लिश आता है, आप यहाँ पे इंटरव्यू फाइट करते हो, एम्बेसी में जाके इंटरव्यू में पास होते हो, उसके बाद में आपको खुल के बात करनी है अगले के साथ में कि पैसा मैं दूंगा, लेकिन आगे जो कोड 95 है, टाको कार्ड है, जो भी डॉक्यूमेंट रेडी होते हैं यहाँ पे, उसका पैसा हम लोग नहीं पे करेंगे। हम लोग तीन लाख रुपए दे के जा रहे हैं, तुम यहाँ पे साइन करके दे दो कि तुम्हारे डॉक्यूमेंट के पैसे डीएसएस ने पे किए हैं। वो बात वहाँ आप क्लियर करके आओ।
ओके, ये जो मेरा वीडियो है, आप लोग जितने भी आपसे जुड़े हुए लड़के हैं उनको बतानी है ये बात, ठीक है। आप शेयर सब्सक्राइब करो या नहीं करो वो आपकी इच्छा है, लेकिन मैं जो ये इन्फॉर्मेशन आपको दे रहा हूँ यहाँ आने के बाद में आपको बहुत काम आएगी। इसलिए जब आप इंटरव्यू दे देते हो वो टाइम में क्लियर करना ये बात। Okay, thank you friends, bye.